हम सिर्व यह कह रहे हैं कि भवर जब भी डुबोएगा उभारा दे के मारेगा सुनो ए मचलियों मचलिया हम सब हैं भवर जब भी डुबोएगा उभारा दे के मारेगा सुनो ए मचलियों तुमको वह चारा दे के मारेगा और गलत वहमी है यह तुमको के अच्छे दिन भी आ करेंगे बड़ा चालाग दुश्मन है सहरा देखेंगे बाइने किता सही का है पता नहीं हमारे देश का जो भाइचारा जो आपस में जो प्रेम था वो कहां चला गया है नहीं पता जहां देखो हुआ हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम ये पुरी सरकार ने जब से आई है सर दों करेख हिंदू के दिल में मुसलमानों के लिए इतना डर डाल दिया और उस Васजादा मुसलमानों के दिल में हिंदू के लिए इतना डर पैदा कर दिया कि आज लोग अपनी अवाज उटाने से भी डरते जो मंतरी कॉंगरेश के अंदर वो पहले गलत थे लेकिन अब जो बीजे पी अब वो बीजे पी में आ गए तो वो सही हो गए क्यों हो गए बाज हम यह कहेंगे कि जूमते हैं साफ सारे जाने कैसी बीन है इनका ना इमान है ना इनका कोई दीन है और जिसको भी देखो वो दुलके ही निकलता है भाजपा सरक है दो करें है नया गभी बनाऊंगा बनाओं आउं जो राहुल कांधी के भारत जोड़ों नया आतरा के सफल यह भाइरत जोलो यातरा है यह मुखब है यहां पर कोई भी आत्मी किसी भी व्जक्ति को पख़कर पूछ लिये 100 यूज पर भी नहीं आया होगा है यह 25 ते grap और दाइरे में सिमट के आया है हर रिवायत से हट के आया है आंधियों को जरा खबर कर दो शेर वापस पलट के आया है तो यह जो राहूल गांदी घंटा घर पर आये हैं लखनाओ के जंदा को संबोधित करने के लिए आ रहे हैं कितना असर पड़ेगा और 24 में कौन आ रहा ह कर यहां साही देख लीजिए कि राहूल गांदी बार्ट जोड़ जयात्रा कर रहा हैं लखनाओ आरे हमारे शहर कियोंकि हम लोके पर अब घंपर मेरे सकते हैं हमारे मिनमे इतनी कई शहर है और राहूल गांदी को आज यहां से इतनी तैजीब इतनी मुहबबत मिलेगी कि इंशालला वह 24 में जीद कर दिखाएंगे इंशालला अच्छा अबस एक मैं आपके सवाल पहले मेरी सुन लीजिए मैं बस यह कहूंगा कि हम हिंदू मुसल्मान 14 से पहले जब स्थार खुखास संति यह थैसेव जिस का मेरे बाइग को सबका साथ सठकाव हिगास नहीं दो का साथा तो का साथ है उनका अमबानी अडानी का ऑब रोकर सभाद कि सबका साफ तक आ दिल्कुल हो रहा है क्यों नहीं हो रहे हैं आज हमारी आपकी जितनी एज है इस टाइम पे हम लोगों को अच्छा काम होता अच्छी जॉब होती आज बेरोजगार गूम रहे हैं आप क्या आप डिरेक मुले पकोड़े तलो अभे पकोड़े भी तो तलेगा आदमी तो उसके लिए भी तो पैसे मतलब उसके पर पनी फोटो भी अपना चपवा कर आप दे रहे हैं मतलब गरीब को पूरी तरीके से जलील कर रहे हैं आप क्या नहीं कर रहे हैं और आपकर की बात करते हैं मुधी जी कायते है कि देश के अंदर बेटिंट एह बहुत ज्यादा से फूसे तो हैं कभी कुकर में कभी फ्रिज में कभी कॉट्थे क्या रहें कभी कुट्ते के हारें नहीं हम जाएंगे हम कही और के जाने वाले बह entrada होंगे इसी सरजमीन में जिंडा हैं तो सजदा करते हैं मर जाएंगे तो ऑजाएंगे जयान Melbourne रेकिन और फार्म साथ पता विकास भीर रेफ results नहीं हो रहें हम इंदुस्तान में रहते हम सिर्फ यह कहे रहे हैं कि हैवानियत का कोई तरफगार नहोगा जालिम का नहीं है हैवानियत का कोई तरफगार नहोगा जालिम का यहां कोई मदद्गार नहोगा और इस्लाम का बस एक ही कानून लगा दो भारत में कभी कोई बलतकार नहोगा आप इसलामिक कानून की बात करते हैं और हिंदुराज की बात करते हैं अरे भाई हम इसलामिक कानून हमने क्या मैंने अपनी राय रखी है मैंने अपनी राय रखी मैंने करो इसलामिक कानून भाई यह समीदान से चलेगा इस्लाइमी कानून से नहीं चलेगा मैं तो नहीं करहा है मेरे फिज्साइए उन Kimberly अघ्रीज ऑग मंधिर भेज़े तो अब किया है कि बहुत Oliver का उसके बात क्या मुद्दा है नाी सुनिये वह सिर्फ और शिर्फ वोसर उन्होंने बावरी मश्द को शहीद करके मुसल्मानों की नफस देह लिया मुसल्मान खामोश है सिर्फ इस बजह से कि यार बेतर वैसला हो आद्रस्तारा धालति होती है उसकी अधालत में बाता है वे इतर फैसला होने वाला है को ठिकिह की आपकी वात पर इभात पर आपनी क्या क्या क्वाइंड पर मंदिर भाइज तो यह कूं चिला रहे हैं कि हमने बनाया ने कियो इंकर और भी हिंदू, मुसलमान को काड़ना चाहे रहे हैं. हमने इसलिए शुरू में एक बात कहीं थी, कि वतन के लोग अगर एक साथ हो जाएं, तो मेरे देश के निता आनात हो जाएं. वतन के लोग जब तक एक साथ नहीं होगे. जारेंगे टोड़े जा रहे हैं निकले जा रहे जा रहे हैं कियूं निकले जा रहे हैं आप पहले यह देखो जो हिंदु तुमारे साथ2014 में रहता था जो मुसलमान उसक्तु 2014 से पहले रहता था कॉंग्रेस की सरकार में दम भाई की तरा आज वो तुमारा कट्टर दुस्मन क्यों बने हो दुसरे के क्यों बने हो भाई राहूल गांधी का पैगाम सिर्फ यही है जो हर तूफान से टकराए वो आंधी बनाऊंगा नए अंग्रेज आये हैं नया गांध गांधी को मान रहे हैं बाई गांधी को मारने वाले को गांधी को मारने वाले को सिपर हीरो बना है कहां जा रहा है समीधान समीधान को तो रख दिया बाई साब बन करके एक दम एक दम बन करके रख दिया है और हमसे पूछता है कि तुम समीधान को मानते हो या कुरान को मा टोक के कौाओंगा मैं कुरान को मानता हूं किए मेरे कुरान कै का पॉरान ने समीधान को मानने की जज़त दिया यह कराइन की ज़या कुराएन का मानने की जफ दिता है ख wine is घुए ऑप ये बताइए अप इनकता समीधान अजयाजत देता है कुरान को किसी भी सिर्फ मुझसे नहीं आप किसी से भी पूचिए अगर वह इंसान होगा तो वह सच बोलेगा अगर वह भक्त होगा तो वह कुछ भी बोलेगा अगर इंसान है तो वह सच बोलेगा और भक्त है तो कुछ भी बोल सकता है कि अगर इंसानियत के नजरीये से देखेंगे तो यह देश पूरा का पूरा टूटा हुआ है और इसे उठाने के लिए इस अपाहिज देश को अपाहिज कर दिया है कभी यह सोने की चुडिया होता एक अगर उठाना है तो रहुल गंदी को बढ़ाना थी कर दिये राजनीती चीक नेचे कि अब यह सबनता की टाकत का तुम सीके सिखा हो वह कह रहे हैं कि और हम इसके सी के रहा है जो देख लिए कामरा गुमा कर देख लीजिए उसकी मुहबत ने वह भी आया नहीं है पूरे भारत में जहां से निकलता है इंतजार कर रहे हो भाई हम लोग चार गंटे मुझे हो गए हैं मुझे कोई प्रसनल लगाओ तोड़ी हुंसे कि मुझे राउल गांदी आएंगे मुझे गले लगा हम लोग पांच किलो राशन मिला चने मिल रहे हैं चने कब मिले शुरुवात में जब चुनाओं उत्तर प्रदेश का नहीं हुआता है जब चने ते जब तेल ते यह फिर बट रहा है चुनाओं जीते सरकार बनी यूपी में चने गयब चने गयब और हमारे वाई कुछ क्य करते हैं सरकार ने अ domains a यह मिला में मिला मिला मिल्ती है एक जब पानी के अंदर जो है ना समंदर यूप तो वाटोल भाफ बन जाता है तो वह उठाके मारता है फिर दूबा के मारता तो जैसाब से लोगनी और महंगाई और और गलत वहमी है ये तुमको के अच्छे दिन भी आयेंगे जैसे हो गलत वहमी है ये तुमको के अच्छे दिन भी आएंगे बड़ा चालाग दुश्मन है सहरादे के मारे, आप ये कह रहे हैं, आप ये कह रहे हैं, जो MLA, जो MP, जो MLA, जो MP कंगरेस के अंदर पहले था, वो अगर आप बीजेपी में शामिल हो गया तो वो सही है, ठीक है, भाई, जो MLA, जो MP पहले कंगरेस में था, तो वो चोर है, मक तो गलत है वहाज हमगानोंriend जो मंत्री कॉंग्रेस के नंदर वह पहले गलत थे लिकन अब जो बीजीप में अगे ऻो क्यों हो गयं बार समय हो गये के जोमते हैं साफ-सारे जाने कैसी दिंद जूमते हैं साफ सारे जाने कैसी बीन है इनका ना इमान है ना इनका कोई दीन है और जिसको भी देखो वो धुलके ही निकलता है वाशिंग मशीन है तो यह देश के यूआ है और लगतार बेरोजगारी और महंगाई को पर सवाल खड़े कर रहे हाला के राहुल गांदी अभी भी आये नहीं है जान कंदर फसे में लोग बे सबरी से इंतजार कर रहे हैं राहुल गांदी का और इन यूवाओं को राहुल गांदी से बहुत सारे उमीद हैं अभी हम उतर परदेश के राजधानी लखनाव के घंटा घर पे मौजुद हैं और यहां पे जनता से लोगों से खचा खच घंटा घंटा घर बरा हुआ है आप क्या को सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा वीडियो को जादा जादा शेयर कीजिए